Hi everyone, welcome to my channel. आज मैं शेयर कर रही हूँ मटर पनीर की रेसिपी और ये काफ़ी आसान रेसिपी है। इसके लिए मैंने बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं। ऐसे इंग्रेडिएंट्स यूज़ किए हैं जो घर पे इजीली मिल जाते हैं तो इसको कोई भी बना सकता है। इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप मटर। मटर में हर, अगर आप हरी मटर यूज़ कर रहे हैं तो इसको थोड़ा सा उबाल लीजिए, नहीं तो ये कच्ची रह जाती है और ये पनीर के साथ अच्छी नहीं लगती है। दो प्याज मैंने कद्दूकस कर लिया है, दो टमाटर भी मैंने कद्दूकस कर लिए हैं और जीरा लिया है तड़का के लिए, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार और गरम मसाला पाउडर है। गरम मसाला पाउडर ऑप्शनल है, आप चाहे तो इसको स्किप कर सकते हैं। और कुकिंग ऑयल लिया है मैंने, एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट है और हरा धनिया है गार्निशिंग के लिए, थोड़ा सा बटर लिया है और ये पनीर के टुकड़े हैं जो हम इसमें यूज़ करेंगे। ये एक हरी मिर्च है जिसको मैंने मोटा काट के ले लिया है और ये एक चम्मच बेसन है जो हम ग्रेवी बनाने के लिए यूज़ करेंगे। इंग्रेडिएंट मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी कितना कितना क्वांटिटी यूज़ करना है, तो आप उसको चेक कर लीजिएगा। सबसे पहले मैंने ले ली है कढ़ाई, इसको मैंने गैस पे गरम कर लिया है। अब हम इसमें डालेंगे बेसन और बेसन को हम थोड़ा थोड़ा भुनेंगे चलाते हुए। इसलिए भुनेंगे कि बेसन का जो कच्चापन है वो निकल जाएगा और ये ग्रेवी बनाने में यूज़ करेंगे हम। तो इसको हल्का हल्का भून लीजिए। हल जब बेसन से खुशबू आने लग जाए तो इसको हम हटा के दूसरे बर्तन में रख देंगे। तो बेसन को भून लिया है मैंने और भून के दूसरे बर्तन में निकाल लिया है। तो फिर से मैंने वही वाली कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई को गरम करके हम इसमें ऐड करेंगे ऑयल। तो ऑयल गरम हो चुका है, अब हम इसमें ऐड करेंगे पहले जीरा। जीरा को हम हल्का सा ब्राउन करेंगे और जब जीरा ब्राउन हो जाए तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे ये प्याज और चला लेंगे इसको। हाई फ्लेम पे रखेंगे अभी गैस को और इस प्याज को अच्छी तरह से चलाते हुए भून लेंगे। तो प्याज को अच्छी तरह से भुनेंगे, इसमें ऐड कर देंगे साथ साथ में ये हरी मिर्च कटी हुई और थोड़ा सा मैं बटर डाल दूँगी। अभी मैं आधा बटर यूज़ कर रही हूँ, आधा लास्ट में यूज़ करूँगी और इनको भी मिक्स करते हुए चला लेंगे। तो ये प्याज अब हल्का हल्का सा ब्राउन होने लगा है और इसका जो ऑयल है वो अलग होने लग गया है।
तो प्याज को अच्छी तरह से चलाते हुए भुनना है जब तक ये पूरी तरह से ब्राउन ना हो जाए। प्याज को भुनने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लगता है। अब इसमें मैंने ऐड कर दिया है अदरक और लहसुन का पेस्ट और इनको भी हम चला लेंगे, आपस में मिक्स कर देंगे अच्छी तरह से। तो प्याज अब ब्राउन होना शुरू हो गया है। थोड़ा सा और भुनेंगे इसको, उसके बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो अब प्याज ब्राउन हो चुका है। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ लाल मिर्च पाउडर। मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड की है। आप चाहें तो इसको लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं और एक आधी चम्मच मैंने ऐड कर दिया है हल्दी पाउडर और साथ में मैं डाल दूँगी इसमें जो मैंने बेसन भुन के रखा है उसमें से आधा बेसन मैंने डाल दिया है और इनको हम थोड़ा सा चला लेंगे, हल्की आंच पे रखेंगे अभी हम। और साथ में डाल देंगे हम ये टमाटर का पेस्ट। टमाटर के पेस्ट को भी हम थोड़ा सा चलाते हुए इसको पका लेंगे। अभी मैं इसमें थोड़ा सा ऐड कर रही हूँ ये हरा धनिया, आधा हरा धनिया यूज़ किया है मैंने। इससे थोड़ा सा फ्लेवर अच्छा हो जाता है इसका और इन सबको आपस में मिक्स करके चला लेंगे। तो बाकी मसाले भी हम ऐड कर देंगे। मैं धनिया पाउडर डाल रही हूँ यहाँ पे और गरम मसाला पाउडर भी हम ऐड कर देंगे और इन सबको अब आपस में मिक्स करके चला लेंगे। अब इसमें ऐड कर दूँगी मैं जो मैंने मटर रखी हैं, सारी मटर हम इसमें डाल देंगे और इन सबको कर लेंगे हम आपस में मिक्स और थोड़ा सा मैं इसमें ऐड कर दूँगी पानी। पानी से ये पक जाएगा थोड़ा सा। तो पानी से जो मसाला है वो अच्छी तरह से पक जाएगा और जो बेसन है उससे ग्रेवी पतली नहीं होगी, वो थिक ही रहेगी। तो इन सबको आपस में चलाते रहेंगे ताकि मसाला नीचे ना लग, लगे। तो इन सबको अच्छी तरह से, मसालों को अच्छी तरह से मिक्स करते हुए पका लेंगे और इसमें अब ऐड कर देंगे नमक। नमक स्वाद के अनुसार ऐड कीजिए। मैं एक चम्मच इसमें नमक ऐड कर रही हूँ। अब मसाले को नमक के साथ मिक्स कर लेंगे। इस वो मिक्स करते रहेंगे इनको बीच बीच में। अगर आपको लगे कि ये नीचे लग रहा है तो इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड कर दें। मुझे ग्रेवी थोड़ा थिक लग रही थी तो मैंने इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड कर दिया है। और पानी ऐड करने के बाद हम इसको पकने के लिए थोड़ा छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे पनीर के पीस।
पनीर ऐड कर रही हूँ मैं इसमें। देखिए, सारा पनीर हम इसमें ऐड कर देंगे। और पनीर डालने के बाद ये थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए ग्रेवी में अच्छा कलर आया है। तो तो अब पनीर को भी मिक्स कर लेंगे इस ग्रेवी के साथ, अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे इसको और पनीर को थोड़ा सा पकने देंगे। उसके बाद पनीर सॉफ्ट हो जाएगा। तो इसको कम से कम दो मिनट पका लेंगे। तो अब ये पक चुका है और पनीर भी इसका सॉफ्ट हो चुका है। तो अब इसको मैं सर्व कर लूँगी अलग बोल में। तो देखिए मटर पनीर तैयार है और मैंने इसमें थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए ऐड कर दिया है धनिया और थोड़ा सा बटर जो मैंने बचाया था वो भी ऐड कर दिया है ऊपर से। इससे ये काफ़ी अच्छा लगता है और इसका टेस्ट भी अच्छा हो जाता है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी तो इसको ज़रूर लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। तब तक के लिए बाय बाय।